हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कल प्रदोष तिथि है। प्रदोष तिथि महादेव की विशेष प्रिय तिथि मानी जाती है और जब सावन में प्रदोष पड़ गया तो उसका कहना ही क्या। दोस्तों, महादेव देवाधिदेव हैं और कलयुग के साक्षात देव माने जाते हैं। यानी कि कष्ट है, परेशानी है और कहीं से आपको निपटारा नहीं मिल रहा है तो निश्चित रूप से आपको बिना कहे सुने, बिना कुछ समझे महादेव की शरण में आना चाहिए। उस पर भी यदि प्रदोष की तिथि मिल जाए तो ये तो अति उत्तम है। प्रदोष तिथि में शाम को पूजा आराधना करने का विशेष जो कहें कि फल मिलता है जातक को। अब इस वीडियो में आप जानेंगे दोस्तों, ऐसे तीन उपाय बताऊंगी जो कि बहुत चमत्कारी हैं। देखिए, वैसे तो आप जानते हैं कि प्रदोष तिथि जिस तिथि के अनुसार होती है उस अनुसार फल भी देती है। तो कल का प्रदोष जो है, कल गुरुवार है तो गुरु प्रदोष व्रत कहा जाएगा। गुरुवार के दिन प्रदोष पड़ा है तो इस प्रदोष में महादेव की पूजा आराधना जो करेंगे उसका पुण्य फल तो आपको प्राप्त ही होगा, लेकिन आप गुरु ग्रह को भी मजबूत करेंगे। अगर साधारण शब्दों में आपको बताऊं तो गुरु ग्रह मजबूत होने से दोस्तों ये पति का कारक है, संतान का कारक है, धनदायक है। शिक्षा के मा-, मामले में गुरु ग्रह को ही मजबूत किया जाता है। मान सम्मान सब कुछ गुरु ग्रह से प्राप्त होता है। तो गुरु ग्रह को भी मजबूत कर सकते हैं और महादेव की पूजा आराधना करके महादेव से भी विशेष आशीर्वाद आप प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, मैं करना क्या है, जो तीन उपाय बता रही हूँ आपको, उन तीनों में से यदि आपने एक उपाय कर लिया तो बहुत बड़ा बदलाव आपके जीवन में होने लगेगा। कारण मैं बता रही हूँ कि कारण ये है, पहला तो कि सावन चल रहा है। सावन का प्रत्येक दिन, प्रत्येक क्षण, प्रत्येक समय महादेव के लिए समर्पित होता है। प्रकृति भी इस समय बहुत अधिक हरी भरी होती है, यानी कि महादेव के प्रति कृतज्ञ होती है। तो हम सभी को विशेष तिथियों में, वैसे तो मैं कहती हूँ कि प्रतिदिन मंदिर जाना चाहिए दोस्तों, और मुझे लगता है कि यदि आपने ये नियम बना लिया तो कोई भी दुनिया की कोई शक्ति नहीं है जो आपको रोक सके, क्योंकि बस नियम बनाने की देर है, बाकी सब कुछ महादेव कर लेते हैं। तो चलिए, अगर आप इन तिथियों में प्रतिदिन नहीं जा पा रहे हैं तो इन विशेष तिथियों में तो आपको ज़रूर मंदिर जाना चाहिए। और प्रति प्रदोष, प्रदोष में तो मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि इसमें शिवलिंग पे के पास जाकर पूजा आराधना करने का बहुत विशेष फल प्राप्त होता है। कारण ये है कि जो शास्त्र है उसमें लिखा हुआ है कि शास्त्र में कि शिवलिंग का जो निवास होता है वह प्रदोष काल में अ, शिवलिंग के रूप में होता है। तो इसलिए शिवलिंग की पूजा करना, उनको शिव जी को मनाने का बहुत विशेष समय जो होता है वह प्रदोष काल होता है। तो कल प्रदोष तिथि में किस विधि से आप मनाएंगे और कैसा क्या चढ़ाएंगे शिवलिंग पे जिससे गुरु ग्रह मजबूत हो जाए और महादेव आपकी परेशानियों को समाप्त कर लें। दोस्तों, जीवन, जीवन में यदि आपको बहुत समय से बहुत कुछ, मतलब कि सब कुछ बिगड़ता चला जा रहा है, कोशिशें तो हमारी हमेशा होती हैं कि हम भगवान को मना करके और अपने दुखों से छुटकारा पा जाए। तो यदि आपके समय बहुत पास जो है बहुत समय से कुछ अच्छा नहीं हुआ, बहुत कुछ सब कुछ उलझ पुलझ गया है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो इस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए? देखिए, फिर बता रही हूँ, तीन उपाय आपको बताऊंगी। तीनों में से यदि आपने किसी एक उपाय को पूरी लगन, निष्ठा और तन्मयता के साथ करेंगे तो शिवलिंग से बाहर निकलते समय, शिव मंदिर से बाहर निकलते समय एक विश्वास तो आपके मन में आएगा कि महादेव आपके साथ हैं, आपकी परेशानी दूर करेंगे। और दूसरा ये है कि बहुत बड़ा बदलाव आपको तुरंत से ही दिखना प्रारंभ हो जाएगा। अब दोस्तों एक चीज़ बता दूं कि बहुत सारे लोग उपाय करते हैं, मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी, पूजा भी बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन कभी भी मन में ये भावना न रखें कि कहीं से सुने हैं या फिर कोई बताया है तो हम शिवलिंग पे ये चीज़ें अर्पित करें। दोस्तों अर्पित करते समय सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो आपका भाव होता है, आपकी सामग्री कभी नहीं होती है कि आप कौन सा सामग्री जो है शिवलिंग पे इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या चढ़ा रहे हैं, वो एकदम महत्व नहीं रखता है। महत्व ये रखता है दोस्तों कि उस समय आपके मन में क्या चल रहा है, आपकी भावनाएं कैसी है, अर्पित करते समय, शिवलिंग पे समर्पित करते समय आप क्या विचार सोच रहे हैं। क्योंकि दोस्तों हम दुनिया से झूठ बोल सकते हैं, सब कुछ छुपा सकते हैं, लेकिन जो अंतरात्मा में है वो तो आपकी बातों को सब कुछ जानता है। तो सबसे पहले विश्वास का दीपक जलाइए, फिर पूजा प्रारंभ कीजिए। अब उपाय सुनिए, आपको करना क्या है। देखिए, मैंने कहा कि गुरु ग्रह से जुड़ा हुआ जो प्रदोष है, तो इस दिन आपको केसर मिश्रित दूध से महादेव का अभिषेक करना है। दूध से अभिषेक करना वैसे ही बहुत अधिक पुण्यदायी माना जाता है, समस्त सुखों को देने वाला जो है दुग्ध अभिषेक माना जाता है। शिव पुराण का ये उपाय है। और यदि आपने इसमें केसर मिश्रित कर लिया तो यह गुरुदेव बृहस्पति को प्रसन्न करेगा और महादेव की आपकी विशेष कृपा आपके ऊपर बरसने वाली है। दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों कि यदि जिनकी शादी नहीं हो रही है या फिर जिन पति पत्नी के बीच पटता नहीं है, बनती नहीं है, बराबर झगड़े होते रहते हैं, पत्नी और पति के बीच जो है सामंजस्य बढ़ाने का एक बहुत अच्छा उपाय है गुरु प्रदोष के दिन शिवलिंग का केसर मिश्रित जल से, केसर केसर मिश्रित दूध से अभिषेक करें। यदि दूध नहीं मिल पा रहा है तो आप जल में ही केसर मिश्रित मिश्रित करें, भिगो करके रख दें और फिर उसको शिवलिंग पे अभिषेक करें। दोस्तों ये चमत्कारी उपाय है रिश्ते को संभालने का और रिश्ते को बचाने का। यदि आप व्रत नहीं रख सकते हैं तो शुद्ध सात्विक भोजन करें। वैसे तो सावन में मैं यही कहूँगी कि प्रदोष का व्रत आपको जरूर रखना चाहिए। आप अन्य कोई व्रत नहीं रख सकते, लेकिन प्रदोष का व्रत आपको जरूर रखना चाहिए। प्रदोष हुआ, शिवरात्रि हुई, ये तिथियां बहुत ज़्यादा प्रिय हैं भोलेनाथ को, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप सभी व्रत रख सकें तो ज़रूर रखें। सिर्फ सावन के प्रदोष व्रत को रख करके और आप अगले महीने की सावन में भी रख सकते हैं, उद्यापन करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। और हर महीने की यदि आप कर सकते हैं प्रदोष तो हर महीने का तो मतलब कहना ही क्या।
दूसरी चीज़ बता बता दूं दोस्तों कि अब आपको दूसरा क्या उपाय करना है जो कि हर कोई कर भी सकता है, काफ़ी आसान है। सावन का महीना चल रहा है, बेलपत्र आपको काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। बेलपत्र पे आपको क्या करना है, पीले चंदन से आपको बेलपत्र पे टीका करना है। राम नाम लिख सके तो वो भी अच्छा है, नहीं कर सके तो बस अपनी जो तर्जनी उंगली होती है, तर सॉरी अनामिका उंगली होती है, उससे आप टीका कर दें। टीका करने के बाद वो बेलपत्र जो है शिवलिंग पे समर्पित करें। जो मंत्र आप जपते हैं, जो मंत्र आप बोलते हैं, जैसे भी समर्पित करना चाहें दोस्तों, इस मन इस उपाय से एक तो ये होगा कि आपकी परेशानियां दूर होगी, आपकी जो कहें कि पाप कर्म बढ़ गए हैं जिसकी वजह से आपको बहुत अधिक तकलीफ मिल रही है, वो सारे नष्ट होते हैं। इस प्रकार टीका किया हुआ बेलपत्र यदि आप शिवलिंग पे समर्पित करते हैं तो। अगली चीज़ बता दूं दोस्तों, चने की दाल का अक्षत शिवलिंग पे चढ़ाने से एक तो बृहस्पति मजबूत होते हैं और पैसे रुपए धन संबंधी समस्याएं भी दूर होती है। लड़के लड़कियों का विवाह नहीं हो रहा है तो वो भी दूर होती है, तो पति पत्नी के बीच अनबन है तो वो भी दूर होती है। यदि मनचाहा जीवन साथी आपको नहीं मिल रहा है तो ये अक्षत समर्पित करते हुए महादेव से कामना करें, उनसे अपना कष्ट कहें, इससे आपकी सारी तकलीफें महादेव समाप्त कर देते हैं। और दूसरा जो महत्वपूर्ण विषय है दोस्तों वो ये है, हमने आपको इस वीडियो में अभी कहा कि आप अपने जो विश्वास का दीपक है पहले उसे जलाइए, उसके बाद अपनी पूजा आरंभ कीजिए। दोस्तों देखिए जीवन में किस प्रकार महादेव बदलाव करते हैं। तो यदि आप चाहें तो कल की तिथि को महादेव को बिल्कुल प्रसन्न कर सकते हैं। दूसरी चीज़ की व्रत रखते हुए आप अन्य किसी जो चुगली, निंदा, शिकायत, बुराइयां जो चलती हैं उनके ऊपर विचार न करके आप सिर्फ महादेव से प्रार्थना करें। पूरे दिन आप जिस दिन व्रत रखें, संकल्प लें, बस यही सोचें कि आज के दिन यदि मैं कुछ करूंगी तो सिर्फ महादेव के नाम का स्मरण करूंगी। घर में खाना बना रही हूँ, कोई काम कर रही हूँ, कुछ भी कर रही हूँ, लेकिन मैं जो सोचूंगी महादेव के लिए सोचूंगी, जो बोलूंगी कोशिश मेरी यही रहेगी कि मैं महादेव के लिए बोलूँ, सब कुछ आज उनके लिए करूँगी। दोस्तों इस तरह से यदि आप करेंगे तो आपको सच्ची भक्ति का अनुभव होगा और जीवन में आने वाली कठिनाई समाप्त होगी। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी और उससे भी बड़ी बात कि ये जानकारी आपके जीवन में चमत्कार करेगी। तो महादेव आप सबके जीवन में चमत्कार करें, बस मेरी यही महादेव से प्रार्थना है दोस्तों। आप सभी बहुत खुश रहें, क्योंकि जब आ, कोई कमेंट आता है जिसमें आप लोग परेशान होते हैं तो वो पढ़ करके तो मतलब क्या बताऊं मैं, मुझे बहुत जो है कि एक अंदर से बहुत ज़्यादा ग्लानि महसूस होती है। मेरी पूरी कोशिश रहेगी दोस्तों कि जो सच्चे उपाय होते हैं, जो महादेव के बिल्कुल जो पुराणों में लिखे होते हैं, वही उपाय आप तक लाया जाए। बाकी तो महादेव जो है सबकी सुनते हैं, वो आपकी भी सुनेंगे। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।